चलिए दोस्तों, बनाते हैं winter special protein, fibre, iron से भरपूर Immunity Booster Laddu. ये किसी भी प्रकार के दर्द, थकान, खून की कमी को दूर करता है। ये हेल्दी के साथ साथ बहुत ही टेस्टी है। इसमें कुछ खास इंग्रेडिएंट्स डाले हैं मैंने जो इस लड्डू को और भी हेल्दी बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या डाला है मैंने और कैसे बनाया है। तो वीडियो को पूरा देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो संध्या जी के किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो पैन रख दिया है मैंने, पैन में डाला है मूंगफली। ये भुना हुआ मूंगफली है दोस्तों। आपके पास कच्चा है तो आप कच्चा भुनिए, मेरे पास भुना हुआ रखा है। इसको थोड़ा गर्म कर देती हूँ ताकि इसके जो छिलके हैं आराम से निकल जाए। अब इसी पैन में डालेंगे हम थोड़ा तिल और तिल को गुलाबी होने तक भुनेंगे। ये देखिए गुलाबी हो चुका है, हाथों से टूटने लगा है तो इसको हम निकाल लेंगे। इसी पैन में डालेंगे थोड़ा सा घिसा हुआ नारियल और इसको भी हम गुलाबी होने तक भूनेंगे। इसको भी निकाल लेते हैं। अब इसी में डालेंगे खसखस और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा और टेस्ट लड्डू का ख़राब हो जाता है। तो चलिए खसखस को भी निकाल लेते हैं। अब इसी पैन में डालेंगे हम मखाने और मखाने को भी दो से तीन मिनट तक भुनेंगे और ये लाल हो जाएगा और निकाल लेंगे। और इसी पैन में डालेंगे दोस्तों घी और घी को गर्म होने देते हैं। इसके बाद हम इसमें गोंद तल लेंगे। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी में जो लड्डू बनाते हैं उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो थोड़ा सा गोंद डाल दिया है मैंने, आधा रखा है और आधे को तल लेती हूँ पहले। इसको पलट के अच्छे से तल लेंगे और ये देखिए कितना बढ़िया फूल गया है। और चलिए इसको निकाल लेते हैं। और जो थोड़ा सा गोंद है इसको भी डाल के हम अच्छे से भून लेते हैं। और इसी पैन में डालेंगे दोस्तों थोड़ा सा कद्दू के बीज, बादाम और काजू। इनको भी थोड़ा गुलाबी होने तक भूनते हैं और निकाल लेंगे। और जितने भी ड्राई फ्रूट भुने हैं, थोड़ा ठंडा हो रहा है तब तक चलिए हम थोड़ा सा आटा लगाते हैं। तो मैंने आधा आटा लिया है और आधा सूजी लिया है, इनको मिला लेंगे। और इसमें वही घी डाल रही हूँ दोस्तों जो अभी गर्म था, जिसमें मैंने ड्राई फ्रूट तले थे, तो इसको डाल के अच्छे से मिला लेंगे। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के, नॉर्मल पानी है, इसको आटे की तरह गूंद लेंगे। बिल्कुल ढीला गूंदेंगे क्योंकि इसमें सूजी है तो सूजी पानी सोख लेता है तो टाइट हो जाएगा। तो इसको हम थोड़ा ढीला ही लगाएंगे आटे को। और 10 मिनट के बाद देखिए आटा कितना नरम हो गया है। अब इसको एक बार मिला लेते हैं और चलिए इसके दो टुकड़े कर लेते हैं। और इसको अच्छे से मिलाने के बाद चकले पे थोड़ा सा आटा डालेंगे और इसको हम बेल लेंगे।
छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं दोस्तों, जिस तरह आपको लगे कि इतना सही है। मैं बड़ा बना रही हूँ। और देखिए इतना बड़ा बना लिया है मैंने, थोड़ा मोटा ही रखा है, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। और इसको चलिए तवे पे डालते हैं और गैस को चालू कर लेंगे दोस्तों। और इसे चुटकी के सहारे इस तरीक़े से हम डिज़ाइन बना देंगे इसमें। इससे होगा थोड़ा लेयर पतला हो जाता है और अच्छे से पक जाता है ये। और इस तरीके से करने के बाद इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे दोस्तों चारों तरफ से। और इसको घुमाते हुए अच्छे से पकाएंगे ताकि नीचे का जो पोर्शन है बिल्कुल लाल हो जाए और अच्छे से पक जाए। गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसको पलट भी देते हैं और एक चम्मच और घी डालेंगे इस पर और आगे पीछे से इसको पका लेंगे ताकि बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। इसको उलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। तीन से चार मिनट लगता है और ये बढ़िया पक जाता है। और चलिए गैस को बंद करते हैं, थोड़ा ठंडा होने देते हैं इसे तवे पे ही। तब तक हम दूसरा बेल लेते हैं। इसको भी ज़्यादा हम पतला नहीं करेंगे, सेम आकार का ही रखेंगे दोस्तों। और ये देखिए पानी की बोतल में जो पाइप लगी रहती है ना पीने वाले बच्चों के वाटर बोतल में, उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इससे ये हम डिज़ाइन बनाएंगे।
कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि डिज़ाइन बनाएं, कहीं कहीं होल करके छोड़ दीजिए ताकि अच्छे से पक जाए। ये मैंने इसमें स्माइल बना दिया है, दिखने में भी सुंदर लग रहा है। और चलिए तवे पर डाल दिया है। एक चम्मच घी डालेंगे और इसको भी हम पलट के आगे पीछे से पका लेंगे। ये देखिए इसको दबाते हुए सेक लेंगे दोस्तों और बिल्कुल लाल होने तक पकाएंगे ताकि कच्चा ना रहे और ठंडा होने देंगे। ये देखिए दोनों पक चुका है और ठंडा भी हो चुका है। तो चलिए इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीक़ा से हम टुकड़े कर लेंगे इसके। और बिल्कुल ठंडा हो गया है ये, थोड़ा गर्म है बस, हल्का सा नॉर्मल है। एक जार में डालेंगे और जितना आता है जार में उतना ही डालेंगे। और चलिए इसको पीस लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया बुरादा बन गया है। इसी तरह और भी जो रोटियां रखी हैं उनको भी पीस लेते हैं। ये देखिए सभी को पीस लिया है मैंने। बहुत दाने दाने अच्छे बन रहे हैं लड्डू, इसके बहुत ही बढ़िया बनेंगे दोस्तों। टेस्ट भी बढ़ जाता है और लड्डू की क्वांटिटी भी बढ़ जाती है। तो चलिए जार में डालते हैं हम मखाने और गोंद डालेंगे जो हमने तल के रखे हुए हैं, और इसको भी हम पीस लेंगे। और चलिए इसी में मिला देते हैं। और इसमें डालेंगे हम मूंगफली के दाने और नारियल, इसको भी पीस लेंगे और चलिए इसी में मिला देते हैं। अब डालेंगे दोस्तों जार में ड्राई फ्रूट।
और इसको भी हम थोड़ा दरदरा पीस लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। दरदरा रहता है तो बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। और चलिए इसको भी इसमें डाल देते हैं। अब इसमें डालेंगे खसखस। खसखस को हमने भून के रखा है तो इसे हमें पीसना नहीं था। और डालेंगे हम कैल्शियम से भरपूर तिल। और चलिए इसमें मिलाएंगे हम खास इंग्रेडिएंट, वो है दालचीनी। दालचीनी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है। और इसमें डालेंगे हम सौंठ। ये सर्दी जुकाम दर्द में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। और इसके अलावा जो डालेंगे ये है जायफल। जायफल को घिस के डाला है मैंने, तो जायफल जोड़ों के दर्द हो, बुखार हो, ये हर चीज़ में ही फ़ायदेमंद होता है। तो इन सबको डाल के हम अच्छे से मिला लेंगे, इससे हमारी लड्डू और भी पौष्टिक बन जाएगी। तो चलिए पहले अच्छे से मिला लेते हैं इनको। और ये देखिए मिला लिया है दोस्तों, बीच में थोड़ा सा जगह बना लेते हैं। अब हम गैस पे रखेंगे पैन। पैन में थोड़ा सा पानी डालेंगे और गुड़ डालेंगे। गुड़ की चाशनी नहीं बनानी है दोस्तों, गुड़ को पिघला लेना है। और जैसे गुड़ मिल जाता है अच्छे से पिघल के तो गैस को बंद कर देंगे। और ये लीजिए चाशनी हमारी तैयार हो गई है। गुड़ को पिघला लिया है हमने, तो थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और चलिए तब तक हम थोड़े से इलायची को कूट के रखते हैं। और ये देखिए कूट लिया इलायची, अब इसको मिला देंगे और इसी में डालेंगे हम चाशनी। तो चाशनी हमारी अभी गर्म ही है तो इसको हम चम्मच से मिलाएंगे दोस्तों। तो इसको अच्छे से मिलाने के बाद जैसे लगे कि थोड़ा ठंडा हो गया है, आप इसको हाथ से छू सकते हैं तो हाथों से मिलाइए। तो हल्का ठंडा हो गया है तो चलिए चम्मच को हटा देते हैं और इसको हाथों से मसलते हुए मिलाएंगे। और ये देखिए चूरमा, गुड़ और ड्राई फ्रूट अच्छे से मिल गया है दोस्तों। अब हाथों को साफ़ करेंगे और गोल गोल लड्डू बना लेंगे इस तरीक़ा से। तो आप जितना बड़ा छोटा रखना चाहते हैं उस तरीक़ा से रख के बना सकते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, winter special protein, fibre, calcium, iron से भरपूर लड्डू हमारी तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और नरम लड्डू बना है दोस्तों। तो इस तरीके के लड्डू बनाइए और अपने परिवार और बच्चों को खिलाइए और हेल्दी रखिए। और कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।